बर्सों को सुप्ति अवस्था में सुविवी बीज को जब पानी हवा और प्रकास का अनवब होता है तो अपने अंदर से ओव एक प्रिक्ष को जागरित करता है अब देख सकते हैं यह समेटे हुए कुले समेटे हुए मिठ्या देख रहे हैं यह जारो लगागे रखा हुआ है जब इसे प्रियाप पानी प्रकास और पवन के संपर्क में आया तो यह अपना फल देना शुरू कर दिया है दो पतों से यह कितनी सुन्दर लग रहे हैं जब यह बीज को देखते होंगे आप तो कुछ नित समझ में आता होगा यह बीज किस चीज़ का है कैसे होगा मगर जब इसका पैराम तभी होता है जब इसके पौध ही निकल जाते हैं बवूल के बीज बहुत चिकन होते हैं बहुत ही चिकना हट होता है कितने सुन्दर दिखने में लगते हैं मगर जब उगते हैं तो लंबे लंबे उजले उजले से काटे निकलते हैं उसमें उसमें आम को देख लीजे, तो बीज, आप इस से ये सरूर समझे लेजे कि बीज, धर्म की रक्षा जरूर करेगा, धर्म की रक्षा करने के लिए एक न एक बीज अवस्च उत्पन हो रहता है, और वो अपने धर्म को रक्षा करता है, ये देखिए, ये काली मिर्च है, और इसकी फ सारे देखिए मैं आपको दूर से दिखाना चाहता हूं देखिए इसको इसमें फ्रोटिंग्स भी होने वाले बिल्कुल काले काले से इतने बड़े मिर्च निकलेंगे इसमें एक मिर्च नहीं कोई खा सकता है बहुत ही उच्चितम परचादी का मिर्च अब बात करें हम फू दर्सन है इसमें पांच पंखुरी ही क्यों होता है कि इस फुलों के अंदर है कि इसका यह बहुत बड़ा एक दर्सन है कि पांच पंखुरी क्यों होता है अटारी पे चड़े हुए लत्यां बारिस में जूम उठती है आया साबन जूम के तो यह बहुत सारे चीजों को पस्थाबित करता है एक बीज बड़े बट्विक्ष को जबन देता है और बट्विक्ष जाके पथिक को चाया देता है तो यह जीवन का मूल मंत्र है कि हमारे हैं सिर भी इस बार्टिका में बहुत चारी flowers हैं बहुत चारे फ्रोटिंग्स हैं मैं ज किस का दर्सन करirie हो आप दए यह किस के समलाय-myrch कर रहें जा रहे हैं जेक्याहर फ्रोटिंग्स कर रहे हैं यह यह देख रहे हैं इसको इसे क्लिज करρωगे i बहुत सारी समिला मिर्च हैं तो यह मिर्च में काफी सारा फ्लावर्स काफी फ्लावर्स देख सकते हैं अगर आपके पास थोरा भी जगह है तो मैं फिर कहूंगा कि अपने टैरिस पे थोड़ा सा गार्डिन लगाईए स्वास्त के लिए आपके लिए बहुत बढ़िया देगा उसके देखे इस मिर्च में अभी फ्लोटिंस हो रहा है फिर से फ्लोटिंस हो रहा है यह दूसरी बार का फ्लोटिंस है आज से दो महिने पहले मैंने काफी मिर्च इसमें सिखाया मकई की रोटी नमक तेल अचार पिमिर्च सर्सों का साग में मिर्च हरी मिर्च इसकी स्वाद ही कुछ और रंग ला देती है है तो रस्त को बनाने के लिए बहुत सारे माद्ध्यम फोते है ैखे एखिरा कि अग्रेच मैने किसी परीस को रिप्लांट ने किया वहीं बरीच है जो मैंने फ़रवरी में लगाया था सिंदूर का सिंदूर का वीज है ये औरजिनल सिंदूर का बीज है जो कहें से आया था तो वो मैं लगाया हूँ अभी सिंदूर का बीज ये सिंदूर का बीज इसमें देखते हैं प्लांट होता है तो ये खास करके जारखंड से आया है बीज तो इसको लगाया है हमने और देखते हैं प्लांट का होता है तो बहुत सारे मन मस्त हो जाता है, जूमते हुए flowers, यह अच्छे अच्छे fruitings, है ने, देखिए, यह रख कैसे फरा हुआ है, बिना खाद, बिना उर्बरक के, बिना किसी fertilizer के, इससे मैं सिर्फ प्रेम करता हूँ, इससे सिर्फ प्रेम करता हूँ, और इस प्रेम को समझता है, तो प्रेम करता हूँ, तो यह मुझे फल दीता है, दोस्तों, जीवन का, देखिए, अब मैं आपको दिखाता हूँ, मैं आरे, गुलहर का फूल, देखिए, हमारी मैडम, हमारी मालकीनी डेली आती है, तो कि भाई मैं तो, जहाँ पे, एस जी रेंटर हूँ, मकान तो इनी के न होता ते संतार बिहीन होता, रंग नहीं होती, बिहीन होते, स्मरुस्थल होता, ना जहरने होते, ना पहार होती, ना पौधे होते, ना पज्जर होता, सदेव निर्जर रहता, सदेव निर्जर रहता, तो इस्त्रियान तत्तु का, जो अगर हम विशलेशन करते हैं, तो इस इस्त्रियान तत्व है और आपको मैं एक चीज़ कहूं कि हरेक मनुष्य के सरी में इस्त्रियान और पुरुषयान तत्व होता है ठीक है इस्त्रिय तत्व हमारे बाम साइड होते हैं और पुरुष तत्व हमारे दाएं साइड होते हैं हरेक मनुष्य में इस्त्रिय और पुर पुल्हर में देखे रहे हैं इस बुल्हर के अंदर कोम करेले लटके रहे हैं देखे कितने खुझ होता है जब प्राकृती और प्लारी पर टो हम नहीं पर ऐसको तो हमने मेहनत किया है मैंने बहुत इसको पाला है मैंने कोई भी केमिकल युक्त दोहन करने वाला फट्रिलाजर के इस्तमाल नहीं किया ठीक है जिसका यह परिणाम है कि आज हमारे बगीचे में नानप्रकार के अगर आप वैसनब हैं तो अगर आप वैसनब हैं अगर डिफिसेंश है तो अरहूल का चाय पिए गुलहर का चाय पिएंगे तो आपके सहीर में बहुत साइडिसाउडर समाप्त होंगे कि देखें जीवन को जीना है जीवन जगदिश्वरऑ के लिए जीवन जीने के लिए जीवन धन जगदिश्वरऑ के जब हम इस धान्त पे चलते हैं तो हमें कोई भी दिक्कते निया जैसा कि मैंने देखिए फोल कितने हैं देखिए पूरे की पूरे डाली भर जाते हैं अब देखना लती को बिल्कुल प्यार से नहों चोड़ दो फोल को पदर से छोड़ दो हटा देखना भिंडी भिंडी उस को यार उसको प्यार से नहीं पौना लगे तूट जाएगा नहीं तो देखिए हैं डाली जुख गई है फूल कि इतनी सारी फूल हैं इसी पर कैला भी लटके हुए हैं चुकि मैंने देखो मुझ में एक है कि आप प्राक्रितिक धंसिक कुछ ने कर जो जहां जाता उसको ज कि यह घ्रेल हैं जिए चागे है इसके आपर किसी लट कि जिस्क पर अपर और तो यह अगया है तो यह एक चयुख लेकर चारा पर देखे यह पंप्पकीन का पौधा यह इक पत्य को आगर अगर सबजी आप बनाए खाते है ना यह पत्त जो है इसको पत्ते को आप बेसन म लेके थौहलका फ्राइक करते हैं, उसके बाद इसमें रस्ट दिए, ओ, क्या सबजिया बनती है भाई साहब, मान जाए, यहां पे था ना, दिखता है नहीं बहुत ऐसी सबजियां, बहुत इसे गहरे होते हैं, जो दिखता नहीं है, और बाद में जो है, सो पता चलता है कि व तोड़ा थे भावां किया होगा तोड़ा तोड़ा घृष के लिए हैं भी लिए तोड़ा जो आ है इस रोगा धाला यहाँ इसमें पुरा सब्सक्राइब देखके यह तो ले लो ले लो इस तोर सकते हो और इसको कैंची से कारती तो अच्छा था कैंची तो यहीं पर होगा को युठ में ले गई थी ले गई थी में Suppose केंची यहां तो है नहीं से यहां लेगी थी इस अ overthrow है कि सुऩौि देखिए बच्चों के तरब नजर लगता है यह बात दो मानना पूरेगा आपको सुक्सока इस में नजर बहुत तक अपर दगता है इस चीज का आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि हमें पोधो को ऐसे में कैसे बचाना है देखिए कहां कचट गया है देखिए कि इसको इधर को करते है इसको इधर को करते है कि देख रहे हैं यह भागा जा रहा है तक है i eat space मिलने की ज़रुष होती है और यह जो हैि भागता रहता है देखिए कहां तक होटे कितने इच्छे आछिए कि यहां पर क्या होता है कि आइरन का स्फोर्स मिलता है सको भर्णार है इसको पूरा सफिक मिलता है Istруल निट्रिस्टन भी मिलता है ई is तिलकूर की लगते हैं होगे रेभी अधरी देखिये ये कहालत का हुआ था इसको मैं अपने पॉइंट में डालूगा कैसे डालूगा इसको करता हूं यूँ कि ले जाता हूं आएस से यहां पर और यहां से इसको सपोर्टिंग दूँगा देखिये एक बार इसको लए तरह नाज़रा नूता निज़रा हुआ हाँ इसको इस लख्ती सपोर्ट करो और लख्ती का फ़री तरह ले आए इस लख्ती कुत्रा इसमें सपोर्ट कर दो इस कुत्रा हलका सा इसमें इसमें कर दो इसमें धोजा पे चार जाएगा इसमें इसमें कर दो इसमें इसमें अधर इसमें हाँ खालिया यह मोयल पकर लो तो इलो वीडियो को बन कर दो